नमस्कार, मैं हूं उर्मिला सिंह, Sisodiya Medical Care में आप सभी का स्वागत है। हमारे रसोई के अंदर बहुत सारे गरम मसालों का प्रयोग किया जाता है। उन गरम मसालों में से एक है दालचीनी। आज हम चर्चा करेंगे दालचीनी के बारे में। दालचीनी इस तरीके से दिखती है, एक तरह से ये जो पेड़ की जो छाल रहती है, ये छाल की जैसी होती है। ये दालचीनी के अंदर बहुत सारे पोषक तत्व इसके अंदर पाए जाते हैं। इसके अंदर iron, calcium, phosphorus, manganese, carbohydrates, vitamins, protein, copper, zinc आदि भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। ये एक तरीके से गुणों का खजाना है। इसके अंदर बहुत सारे गुण पाए जाते हैं, जैसे कि ये एंटी फंगल है, एंटीऑक्सीडेंट है और साथ में एंटी बैक्टीरियल भी है। अब आगे हम ये जानना चाहेंगे कि दालचीनी किन समस्याओं को दूर करने की क्षमता रखती है, जैसे कि मोटापा को दूर करने में, कोलेस्ट्रॉल को कम करने में, ब्लड शुगर लेवल को कम करने में, बालों एवं त्वचा से संबंधित विकारों में, गठिया रोग या जोड़ों के दर्द में या सूजन में, हड्डियों की कमजोरी हो किसी प्रकार की उसको भी दूर करता है। साथ में यदि किसी को पेट फूलने की समस्या है, कब्ज, गैस की समस्या है, अर्थात पाचन से संबंधित विकारों को भी दूर करने में सहायक होती है। ये इम्यून सिस्टम को बढ़ाने का यानी व्यक्ति की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने का काम करता है। अच्छी नींद के लिए भी बहुत अच्छी है ये। इसके अलावा मस्तिष्क रोग, कैंसर रोग और हार्ट की डिजीज की समस्याओं को दूर करने में भी ये सहायक होती है और बॉडी को डिटॉक्स करने का काम भी करती है। दालचीनी की तासीर गर्म होती है, इसकी प्रकृति यानी ये प्रकृति से गर्म होती है, इसलिए इसका प्रयोग सीमित मात्रा में यानी 2 से 3 ग्राम तक ही लेना चाहिए। दालचीनी के इस छिलके को हम पीस करके एक चूर्ण के रूप में बना सकते हैं और इस चूर्ण का प्रयोग हम आप दूध के साथ, पानी के साथ या किसी सब्जी के साथ या सलाद के साथ या दही के साथ किसी भी तरीके से इसका प्रयोग कर सकते हैं। या फिर जैसे एक गिलास पानी है और एक गिलास पानी को आप अच्छी तरह से उबाल लें और उबाल करके गैस बंद कर दें और उसमें 2 से 3 ग्राम दालचीनी का पाउडर डाल दें। इसके बाद उसको ढक करके रख दें। जब गुनगुना रह जाए यानी गुनगुने उस पानी को हम छान लेंगे और छान करके उस गुनगुने पानी को हम पी लेंगे। तो ये दालचीनी का जो पानी है ये बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होता है और दालचीनी का जो पानी है यदि हम रात को सोते समय लेते हैं तो यह पाचन तंत्र को दुरुस्त करता है और साथ में हमारे मोटापा और कोलेस्ट्रॉल जैसी समस्याओं को भी दूर करता है। इस तरीके से हमने ये देखा कि दालचीनी हमारे स्वास्थ्य के साथ यानी सेहत और खूबसूरती दोनों के लिए ही बहुत ज़्यादा उपयोगी है। तो दालचीनी का उपयोग हमें करना चाहिए। यदि आपको वीडियो किसी तरीके से अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।